कि इसमें हमारी क्या गलती है हमारी क्या गलती है मन्यमुक मंत्री है मेरा नमर निवेदन है कि आप जरा कागज पतर को पढ़ें आप कागज को पढ़ना नहीं जानते हैं क्या 2019 का विज्यापन का पालन होना चाहिए हम आपके विज्यापन पर फाउं भरे थे विज्यापन पर हमने 500 रुगी 2019 में विज्यापन निकला था पी एर थेरी सेवेंटी थेरी अबलिक टू टांट निट था कि चेन की प्रकिरिया क्या होगी सर्टिफिकेट किसे दिया जाएग इसमें स्पष्ट रूप से लिखा हुआ है कि कैसे कैसे चेन होगा उसमें स्पष्ट रूप से सब चीज़ लिखा हुआ है विज्यापन के अलुसार मेरिट वालों को ही जॉब देना था नॉट मेरिट को नहीं देना था स्पष्ट रूप से लिखा हुआ है विज्यापन उतना ही रिखती होगी अब क्या कहता है सिक्षाई भाड कि उन्होंने गल्ती कर दिया बिहार बोड ने कोई गल्ती नहीं की सेख्चावी भाग के अधिकारियों से मेरा नम्र निवेदन है कि आप कागज पतर को पढ़ें आप कागज को पढ़ना नहीं जानते हैं क्या जिट्टी नहीं पढ़ें आप आप जिस गंदी पढ़ें संजय सर अपर मुकस सचीव की गंदी परा बैठे हुए हैं उसे ओफिस से निकाली गई थी वो लेटर गिरवर्दयाल वो आरके महाजन सर उसी ओफिस से दिशानिर देश दिया था गिरवर्दयाल सर के अब उस समय क ततकालिन अध्यक्ष आनंद किस ओर सर ने विग्यापित की थी आप उसको कैसे भूल जाएंगे आप कैसे कहते हैं कि उन्होंने गलत कर दिया उनको कहना चाहिए था कि आज क्वालिफाइंग लिस जाड़ी हुआ है मेरिट नहीं बना है मेरिट बनेगा कुछ दिन बार और मेरिट जब बनेगा उसमें से 24,599 को मैं मेरिट बनाऊंगा और मेरिट के अनुसार नौकरी देऊंगा सिक्षा मंतरी ने गलती की इसमें हमारी क्या गलती है हमारी क्या गलती है मनिय मुख मंतरी जे हमारा क्या गलती है आपके सिक्षा मंतरी ने गलती की ना सिक्षा मंतरी को सजा मिलने चाहिए ना अपर मुख सची उने गलती की ना गलती उनको सजा मिलने चाहिए ना बिहार पास समझाते हैं आप कहते हैं कि मामला तो सौट आउट होगा अभी आंदोलन होगा करांती होगा मुखमंद्रेजी पटना की धरती से तिहासे करांती होगी इंबेरिट के करांती है इस देश को दुनिया को ब्हार को सब को बता दूंगा कि यह 2000 ने स्काइस्टेट का मुद्धा क्या है यह विज्यापन हमारा अगीता और कुरान है इसको कोई रद नहीं कर सकता इसके नॉट मेरिट वाले अभर्थियों मेरी बात को आप ध्यान से सुन लो आपने इस विज्यापन को पढ़के फाउं भरा था कि नहीं भरा था अपने दिल प आपको सहीद कर लेंगे लेकिन घर नहीं जाएंगे यह कोई डर नहीं लाठी से कोई डर नहीं है मैंने कह दिया है 3675 अभियर्थियों को मेरे साथियों भाईयों बहनों निकल जाओ घर से तुम्हारी हक को मारा जा रहा है निकल चलो कफन बांध के इस माथे में और मैं नहीं होने देगा पोलेस की सबसे पहले लाठी मेरे माथे पर गिरेगे वचन दे दूंगा कभी पीछे नहीं हटूंगा मुक्मंत्री जी से नमर निवेदं करता हूं कि आप विज्ञापन का पालन करवाइए wellness क्योंकि हम सत्य के रास्ते पर है सत्य में वजयते सत्य में वजयते और हम इसके लिए जान की बाजी लगा देंगे मुक्मंतृ जी आपकी कदमों में अपने आपको सहीद कर लेंगे लेकिन हम इस विग्यापन को खतम नहीं होने देंगे, हम इस समिधान को खतम नहीं होने देंगे, पटना में एक दूसरा साथ सही रस्मारक मनेगा, एक स्टेट दोजारू नहीं इसका, आप इसको आगया लिए, हल करिए, नहीं तो पटना में दूसरा साथ सही बनाने की तैय लगाए अगके मुख्मंत्रीजी में था मुख्मंत्रीजी को निमेर मुख्मंत्रीजी थे सब तो हुआ